हेलो फ्रीज वेलकम बाक तो मैं जाना मैं सरिता आज मैं आप साथ शेयर करने जारे हूं कि आप अपने उल्जे हुए बालों को किस तरह से बिन्यदत के सुलचा सकते हैं हाँ टु मेक यह नौट्फी आएर्य मुस्की हमारे हेर्य का नेक के ऊपर वाल यह एक्राइब सता है यह बीदियो में कैस तरह से अपने अपनी उल्जे बालों को सुल जा सकते हैं बहुत आसान तरीकी से कि बास दोने के बाद बहुत ही जादा उलाज चाते हैं और टाइंग घ्री नौट फ्री जटा किसी भी तरह से वोर सकते यह देखित कि अंदर मैं बहुत जादा उल्जै हुए देखि आपको दिख रहा है अभी मैं आपको दिखाऊंगे बहुत ही असान तरीके से आप इन्हें सुलजा सकते हैं आपने टांगल को रिमूव कर सकते हैं सबसे पहले आप इसी इसका ध्यान रखी कि आप इस तरह का कॉम ले अपने कॉम को टांगल फ्री करने के लिए क्योंकि इस ते आपके बाल यह विँभनें और आब बालोंको स्मूदर बनानी में तो मैं बालों कंदर हल्का सा जाधा नहीं अलिट आप आपट जाना करना चाहते हैं वो भी बैसहें ब द कीभी पांटयुकि करने से पहले थोड़ाइस ऑयल हल्के सा बालों में लगा ले ताकि आपके बाल थोड़ी स स्मून हो जाए तो मैं हल्का सा और आपको दिखाँ के दिखाते हूं थोड़ा सा ओईल में लेती अपने हैंड में इस तरह سے मैंने लिए इससे क्या होगा आपके एर्स थोड़ से स्मून देंगे इस तरह दोन हाथूं में राब करके यह पोर्षन जो लंक की ऊपर शोन होता ह यहां आपके हैर्स बहुत ज़्यादा उल्ज्रे होते हैं तो यह देखिए इस तरह से लगा के आप दो मेट छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं इस तरह से फुझाब कर लें आ इस है य को ऑई है बालों को दो सेक्शिन के बाइद के-इस तरह से इस तरह से साइट श सीपकड़ के बालों नीचों से ज नीची मिजें आप कमकरें यह ब करें इसम्रें अंटि आइज तैट से बाल पर करें लेमे है तो आपके नहीं इस तरह से हलकसा और तो थोड़ा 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 करके उपर जाते रहें और बालों के तांगल्स को रिमूव करते रहें इस तरह से अगर इस तरह से उल्जन आती है तो उल्जन को इस तरह से इस तरह से सुल्जा ले तो बिल्कुल भी पेल नहीं हुगा इस तरह से यह देखिए चोट शुटा सेक्शन लेकर के यह तरह से हैं नीचे से उपर के और कॉम करें यह तरह से यहां को जो एरिया होता है यह ज्यादा उल्जेव होते हैं तो इनको अच्छे से थोड़ा सॉट एरिया भी होता है तो इसको यहां से इसनों किसी क्याँ बालत यह तरह से पकड़ के और हल्क हल्क कर तरह से क्लीन होगा अब खीनोर तो ती है सकेल्ड इस्टरस भी थी वारो को टंब कुल बूच्छाब नहोए इस्टरसे फोड़ खोड़ा नीजी की साइड इस्टरसे कर तेवे कि विर लुकुल टैंगल स्री हो गए है साथ कि अधिक नीची की साइड से फिर से एक नौट आपको देखाई दी नौट को इस तरह से करना है आपको हलका साब पकड़ के इस तरह से फिर से फिर से नौट आ गए है तो आपको क्या करना है यहां से ताइट से हैर्स को पकड़ के इस तरह से नौट को इस तरह से रिमूव करना है यह देखिए नौट रिमूव हो गए है और यह देखिए बिलुकुल टैंगल स्ली हैर्स हो गए है इस तरह से कॉंट करते जाए और बालों को एक्साइड करते जाए है क्योंकि बाल धोने के बाद बहुत ही उलच जाते हैं यह देखिए इस तरह से इनको आप टाइप से पकड़के नीचे से उपर ती तरफ कॉंपो करें तो आपके बाल भी कम तूटेंगे और आपको पेन भी कम होगा यह देखिए इस तरह से तो देखिए तो तो दो नौट शिर से आगया है यह से तक जहां से पकड़के आप आप तो दिल्कुल पेन नहीं हो रहा है दर से आपके एक तब नॉट स्वी है शोगया आपके एक तब एक एक तब ही तक नॉट्स भी है रोगे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राब करें मेरे चानल को और कॉमेंट करना बिल्कुई पिना बने